पवित्री रिष्टा वो शो जिससे सुषान सिंग राजबूत ने अपने करियर की शुरुआत की वो शो जिससे मानव और अर्चना की प्रेम कहानी घरगर तक पहुची और सुषान सिंग राजबूत को लोगों ने बेपना महबत दी और इसी शो के बाद सुशान सिंग राजपुत ने अपना बॉलिवुड में डेब्यू करने का जो सपना है वो साकार किया अब सुशान सिंग राजपुत हमारे वीच नहीं है और इस शो का डिजिटल वर्जिन बन रहा है जिसमें सुशान के किरदार मानव को निभाने वाले हैं टीवी एक्टर शाहीर शेख चलिए आपको बताते हैं क्या कहा शाहीर शेख ने जब उनसे पूछा गया कि उनको इस रोल को प्ले करने में क्या मुश्की ले आई और कैसा लगा उनको जब उन्हें ये रोल ओफर हुआ था नमश्कार दोस्तों मेरा नाम है मॉनिका और आप देख रहे हैं बॉलेविट स्पाई जल्दी से चानल को सब्सक्राइब कर लीजिए और ये बात करते हैं पवित्र रिष्टा 2.0 की ये एक डिजिटल वर्जन है जिसमें मानव और अर्चना की प्रेम कहानी को लिमिटेड एपिसोर्स में दिखाया जाएगा आप एकबर फिर से इस मैजिकल लव स्टोरी को स्क्रीन पर देख पाएंगे इट सैट कि अब सुषान सिंग राइफकुत हमारे बीच नहीं है और ये जो किरदार है मानव का कोई और नी भा रहा है लेकिन एक्टर शहीर शेख ने इस रोल के लिए काफी जादा मिहनत की है एक इंटर्वियू के दरान शहीर शेख ने बताया कि जब उन्हें ये किरदार ओफर हुआ था तो बहुत ही जादा डायलमा में थे कि उन्हें ये रोल करना चाहिए कि नहीं और उन्हें 15 दिन लग गए इस रोल के लिए हां होलने में उन्हें कहा कि उनके दिमाग में जो first thought आया था जब उन्हें मानफ का किरदार ओफर हुआ वो ये था कि लोग मुझे accept ही नहीं करेंगे और उन्हें ये रोल करने से मना कर दिया था फिर काफी जब उन्हें सोचा उन्हें लगा कि ये opportunity उन्हें मिस नहीं करनी चाहिए क्योंकि अगर सुषान्त उनकी जगा पर होते तो वो भी give up नहीं करते जब उनसे पूछा गया कि क्या हो कभी life में सुषान जी से मिले थे उन्हें आ होते तो उन्हेंकि वो दो बार सुषान सिंह राजपूद से मिले थे और बहुत ताहूं हो उन्हें तारीज भी कि सुषान थे राजपूद कि ये कहते हुए कि सुषान ने टेली विजन से जिस तरीके से बॉलिवूड में अपना नाम बनाया इसने टेली विजिन के कला कारों के लिए रास्ता फोला बॉलिविट में जाने का उन्हें बड़े सपने देखने सिखाए और इसी लिए उन्होंने सुषान सिंग राजपूत को अपना आईडियल मानते हुए ये जो रोल है मानव का वो एकसेप्ट किया क्योंकि अगर उनकी जगा सुषान होते तो वो चैलेंज को एकसेप्ट करते वो हार नहीं मानते तो अब देखते हैं कि शहीर शेक को एजवानव लोग कैसे एकसेप्ट करते हैं आप मुझे कॉमेंट सेक्शन में बताइए कि पवित्र रिष्टा 2.0 में शहीर शेक और अंकिता लोखंडे की जोड़ी के बारे में आपका क्या कहना है कि आपने पवित्र रिष्टा जो ट लोड़ी स्पाइ